नमस्कार हो सलाम, सुवागत है आप सबका इस नए वीडियो में इस वीडियो में हम सीखेंगे और एक advanced concept सीकोल में जिसका नाम है common table expression जिसको हम CTE भी कहते हैं इस वीडियो में हम introduction सीखेंगे और कुछ सिनारियोज तो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम समझते हैं कि CTE को किस तरीके से लिखना है एक common table expression को इसकी शुरुवात होती है with keyword से इसमें हम create नहीं लिखते with keyword से करते उसके बाद एक नाम देना है जैसे हम table या view को नाम देते तो मैं एक नाम चूज करता CTE select data पहले example में हम इसका structure या इसका construction समझेंगे बाद में हम practical पर आते हैं तो with CTE select data इसके बाद में as bracket open close और इसके अंदर आपको query लिखनी है और बाद में फिर output pull करना है तो दो चीजे आपको मैं बताता हूं कि CTE में क्या हता है एक inner query होती है और outer query होती है और outer query है आपका action होता है inner query में हम preprocessing करते हैं ऐसे को समझ लो और outer query में action होता है उस processed data पर या processed stage पर तो बड़ा simple हम शुरुआट करते हैं जैसे मान लीजे मैंने लिखा select start from dim product अब इतना ही अगर हम run करते हैं था हमें पता है यह पुरा का पुरा table लाके दिखा यह मेरी inner query है और उसके बाहर मैं लेख सकता कोई भी select insert update या delete statement और फिर हम लिखेंगे select start from सबसे important चीज़ यहाँ पर है कि हम table का नाम लिखते हुए ना लिखते हुए cte का नाम लिखेंगे क्योंकि यह जो inner query होती है यह temporary result return करती है वो cte में save होता है और फिर हम उसी cte को बाहर call करते है तो इसको इकटा select करके आपको run करना है अब आजाएगा output अब आप सोच रहोगे कि यह तो हम काम एक ही line से कर सकते थे इतने सब लिखने की क्या जरूरत है पर यह हमारा हमारी बस शुरुवात है cte पर या commentable expression पर तो यह body है यह body किस तरीके से बनाना है समझने के लिए मैंने यह example लिया है इसको हम और भी बहतर या अलग-अलग scenarios में इस्तेमाल करेंगे तो inner query और यह outer query अब थोड़ा आगे बढ़ते होए ध्यान रखिए कि एक चीज़ मैं आपको hint के तोर पे बताता हूँ कि कभी भी आपको कुछ ऐसे काम करना है SQL में जहाँ पर आपको direct एक query में output नहीं आ रहा है और आपको sub queries बनाने हैं खास करके तो sub queries नव करते हुए आप common table expression करें इस सबसे आसान तरीका एक common table expressions को implement करनेगा और उसमें जादा सा जादा इस्तमाल करनेगा अब एक scenario लेते हैं माल लो मुझे दो tables को join करना है तो और फिर उसके उपर कुछ aggregation करना है तो इसके लिए हम common table expression इस तरीक से बनाएंगे with cte माल लीजे agg data as bracket open close dotable लेते हम select from dim product इसको नाम दिया p join fact internet sales f on p.product key is equal to f.product key और फिर हम बाहर लिखेंगे select star from cte data अब हमें सारे columns नहीं चाहिए तो एक अभी थोड़ा बहतर हो रहे हम फिर भी मैं समझता हूं कि यह directly भी हम लिख सकते थे इसमें कुछ अलग नहीं कर रहे हम ठीक है अब हम क्या करते हैं मुझे यह join के साथ aggregate करना है तो aggregate करने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर हम aggregate करते वक बाहर aggregate कर सकते हैं ऐसे इंग्लिश प्रोड़क्ट इम कॉमा सम और सेल सम और इसको हम नाम देते हैं टोटल सेल्स और फिर क्योंकि कॉलम है यहाँ यहाँ पर group by English product name ध्यान आपको यह रखना है कि यहाँ पर हम कोई initials यूज ने कर रहे है जैसे P और F Q क्योंकि यह inner query के लिए था और यह result set हमारा इसके अंदर save होने वाला है तो CT को एक temporary result set भी माना जाता है तो यह पूरा का पूरा जो result है इसमें temporarily save हो रहा है और उसको query कर रहे हो तो जब इसको query कर रहे हो तो यह picture से हट जाता है पूरा result इसमें आ गया है इसलिए यह आपर मैं P और F को कोई इस्तमाल नहीं कर रहा है अब इसको run कर सकते हैं तो देखिए अभी यह जैसे होगा एक intermediate stage और यह final stage इसी को आप ऐसे भी लिख सकते थे आप क्या कर सकते थे कि यह जो है आप directly अंदर भी लिख सकते थे यहाँ पर और यह group by जो है आपका अंदर आ जाएगा और यहाँ पर यह सब कुछ हड़ जाएगा बस हम लिखेंगे select star from यह यह select जो column के नाम है तो इस तरीके से तो दीरे दीरे हम इसमें आगे बढ़ेंगे अभी यह ज़ाधा थोड़ा practical होगा इस सिनारियो तो याद रखे हमेशा कि एक तो sub queries को हम replace करने के लिए commentable expression का इस्तेमाल करेंगे या फिर ऐसा सिनारियो याद रखो कि पहले कुछ आपको preprocess करना है और बाद में उसके उपर कुछ काम करना है तो inner query में वो preprocessing और outer query में आपका action होगा उसके उपर यह चीज़ है अब दूसरा सिनारियो में आपको देता है अक्सर हम एक ऐसे सिनारियो का इस्तेमाल करते है commentable expression में जहाँ पर table में data duplicate हो जाता है पूरे के पूरे रोज और बड़ी दिक्कत होती है उन रोज को identify करना और delete करना और manually करते हैं नहीं बैठ सकते हैं यह रोज काफी होते है ऐसे common table expression आपको फाइदा दे सकता है कैसे तो सबसे पहले मेरे पास एक table है उसको देखते हैं इसका नाम है new EMP यहाँ पर मैंने कुछ rows लिये हैं अगर हम इसको देखते हैं तो यहाँ पर देखे 13 rows है यहाँ पर एक से 5 जो rows है वो unique है लेकिन 6, 7, 8, 9 जो rows है वो पूरे के पूरे duplicate हो गए पूरा का पूरा data duplicate है यहाँ पर तो यह क्यों होता है कि data अकसर जब load होता है किसी ETL process से या load से तो हो सकता है कि किसी reason से वो duplicate हो गया है दुबारा रान हो आई अब हमारा काम है कि इन duplicate rows को delete करना और यह बहुत ही common scenario है तो इसको delete करने के लिए कैसे करेंगे हमें identify करन आपड़ेगा कि कौन से rows एक से जाधा बारा रही है यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे row number window function का तो यह जाधा practical example है तो row number over order by emp id अगर हम इसको run करते हैं इस तरीके से row numbers आएंगे लेकिन अब क्योंकि partition नहीं था हर row को उसने unique number दिया हमें क्या करना है अगर employee repeat हो रहा है तो उस number reset करना है तो इसके लिए हमें partitioning करना पड़ेगा जैसे हमने पहले देखा है partition by emp id और इसको एक में नाम देता हूँ row num partition की spelling और इसको दुबारा run करेंगे तो आप देखिए जहाँ जहाँ दूसरी बारा आ रहा था data दो आ गया हो सकता है तीन बारा रहा है चार बारा आ तो यह जो एक से ज़्यादा बार जो data आ रहा है उसको delete करना है अब delete करने के लिए क्या है अब directly आप इस पर filter नहीं लगा सकते जैसे मैंने बोला where ronum is equal to 2 यह नहीं चलेगा आपको इसको करना क्या पड़ेगा आपको इसको subquery में convert करना पड़ेगा इस तरीके से select star from यह इसको एक नाम दिया और फिर आपको इसको run करना पड़ेगा इससे बहतर आप common table expression में इस तरीके से लिख सकते हो with cte delete duplicate कोई भी नाम दे सकते हैं यह मेरे जो inner query थी यह मुझे duplicates identify करने का काम करेगी और अगर मैं duplicate को देखना चाहरा हूँ तो मैं simply इस तरीके से लिखूँगा select star from cte where row num is greater than 1 मैं greater than 1 और equal to 2 क्यों नहीं लिखा क्यों हो सकता है कि data दो तीन चार बार delete repeat हुआ है तो उनको सब को identify करना है तो देखो जो एक से ज्यादा बार आया वो मिल गया मुझे अब मैं select के बजा लिखूँगा delete और मैंने आपको बताया था कि outer query में आप select, insert, update, delete कुछ भी कर सकते ह अब अगर हम यह run करते हैं तो चार रोज delete हो गए अब आप table को query करके देख लीजे तो अब सारे के सारे rows unique है और यह बहुत ही commonly इस्तमाल होने वाला या काम आने वाला scenario है बड़े आसानी से दिखें यहां पर हमने लिखा और इसको देखके भी आपको चीजे बड़े आसान हो रहा है बाद में यह process हो रहा है इस तरीके से क्या यह हमने commentable expression की शुरुवात की है commentable expression में बहुत भी चीजे है और भी हम सीखेंगे आगे commentable expression दो टाइप के होते है recursive और non-recursive अब जो हमने देखा है वो non-recursive है recursive हम आगे चलके देखेंगे तो फिलाल के लिए इतना ह और भी सीखेंगे देखने के लिए शुक्रिया बने रहे धन्यवाद